हाय फ्रेंड्स, एक बार फिर आप सभी का मेरे चैनल पर स्वागत है। आज हम बनाने जा रहे हैं Bagun Bhaja. Baingan bhaja Bengali recipe है। इसे दाल चावल रोटी, इसे आप चाहे चावल के साथ खाएँ या रोटी के साथ खाएँ, ये बहुत ही टेस्टी लगता है और बहुत ही कम समय में बनाया जा सकता है। तो चलिए हम देखते हैं हमें इसे कैसे बनाना है। तो Bagun Bhaja बनाने के लिए सबसे पहले हम मसाले को तैयार करेंगे। तो यहाँ एक बॉल लेंगे हम और उसमें डालेंगे जीरा पाउडर, लाल मिर्च पाउडर, हल्दी और नमक। इसके बाद हम इसमें थोड़ा सा पानी डालेंगे और इसका एक पेस्ट बना लेंगे। पेस्ट हमारा ना ज़्यादा गाढ़ा होना चाहिए और ना ही ज़्यादा गीला होना चाहिए। तो चलिए अब हम इसे मिक्स कर लेते हैं। ये देखिए, इस तरह से हमारा ये मसाले का पेस्ट होना चाहिए, आप देख सकते हैं। तो ये हमारा Bagun Bhaja के लिए मसाला बनके तैयार है। चलिए अब हम बैगन को काट लेते हैं। तो सबसे पहले हम बैगन को धो लेंगे, उसके बाद इसकी जो हरी डंडी होती है इसे निकाल लेंगे। इसके बाद हम बैगन को आधे आधे इंच में काट लेंगे इस तरह से। Bagun Bhaja के लिए सबसे पहले हमें मसाले को तैयार करना होता है, उसके बाद हम बैगन को काटते हैं। अगर आप बैगन को पहले काट देंगे तो बैगन काला पड़ जाता है, इसलिए हमने यहाँ पे पहले मसाले को तैयार किया है। इसके बाद हमने बैगन धोकर साफ़ कर लिया और बैगन को हाफ इंच करके काट लिया है। इस तरह से हमें एक बराबर साइज में इसे काट लेना है। तो ये देखिए, सारे बैगन को मैंने एक बराबर साइज में काट लिया है। आप देख सकते हैं कि सारे बैगन के पीस जो हैं वो एक बराबर साइज में काटे हुए हैं। चलिए अब हम इसमें मसाले को लगा लेते हैं। अब मैं बैगन का एक पीस लूँगी, जो कि आप देख सकते हैं। इसके सामने वाले हिस्से में मैं स्पून की सहायता से अच्छे से मसाले को फैलाते हुए बैगन में लगा दूँगी और दूसरे वाले हिस्से में अभी मसाले को हम नहीं लगाएँगे। तो यहाँ मैं इसी तरह से सारे बैगन के सामने वाले हिस्से में मसाले को अच्छे से लगा देती हूँ। Bagun Bhaja बहुत ही अच्छी recipe है, इजी भी है। ये बच्चों के टिफ़िन के लिए भी बिल्कुल परफेक्ट है। अगर आपके पास कम समय है तो आप Bagun Bhaja बना सकते हैं। Bagun Bhaja आप सुबह नाश्ते में रोटी के साथ खाएं या फिर दोपहर के खाने में दाल चावल के साथ शामिल कर सकते हैं या फिर रात के डिनर में। ये आप किसी भी टाइम में बना के खा सकते हैं। ये बिल्कुल परफेक्ट है और बहुत ही टेस्टी है, तो इसे आप ज़रूर ट्राई करिएगा। आप देख सकते हैं कि बैगन में मैंने अच्छे से मसाले को लगा लिया है स्पून की सहायता से। इसे अब हम फ्राई करेंगे। तो इसके लिए अब हम लेंगे एक फ्राई पैन और उसमें डालेंगे सरसों का तेल। तेल को गर्म होने दें। इसके बाद हम इसमें एक एक करके बैगन डालेंगे। तो बैगन का हम जो मसाले वाले हिस्सा है उसे इस तरह से पलट के फ्राई पैन में रखेंगे। इसके बाद हम इसके दूसरे वाले हिस्से में मसाले को लगाएँगे। तो स्पून की सहायता से हम इस तरह से मसाले को बैगन में चारों ओर फैलाते हुए लगाएँगे।
गैस के फ्लेम को हम लो से मीडियम के बीच में रखेंगे और इसे तीन से चार मिनट तक इसी तरह से पका लेंगे। इसके बाद हम इसके दूसरे वाले हिस्से को पकाएंगे। तो यहाँ आप देख सकते हैं मैंने सारे बैगन में अच्छे से मसाले को लगा दिया है। अब हम इसे तीन से चार मिनट के लिए पका लेते हैं। इसके बाद हम इसे पलट लेंगे। तो यहाँ आप देख सकते हैं एक हिस्सा अच्छे से फ्राई हो चुका है, तो मैंने इसे पलट लिया है। इसे भी हम तीन से चार मिनट के लिए मीडियम से लो फ्लेम पे पका लेंगे और हमारा ये Bagun Bhaja बनके तैयार है। तो कम समय में बनने वाली बिल्कुल सही रेसिपी है, इसे आप ज़रूर ट्राई करिएगा। तो यहाँ देखिए अब मैं एक एक करके सारे Bagun Bhaja को निकाल लेती हूँ। इसके बाद बाकी बचे बैगन को भी मैं इसी तरह से फ्राई कर लूँगी। सो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी ये रेसिपी अच्छी लगी तो लाइक बटन ज़रूर दबाएं और साथ ही साथ अगर आप मेरी वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। तो यहाँ आप देख सकते हैं कि बाकी बचे हुए बैगन को भी मैं इसी तरह से फ्राई कर लेती हूँ। इसका एक हिस्सा अच्छे से फ्राई हो चुका है। तो चलिए अब हम इसे एक एक करके पलट लेते हैं। इसके दूसरे हिस्से को भी हम इसी तरह से तीन से चार मिनट तक पकाएंगे। गैस के फ्लेम को हम लो से मीडियम के बीच में रखेंगे और हमारा ये Bagun Bhaja बनके तैयार है। तो चलिए हम इसे सर्व कर लेते हैं।